हेलो एवरीवन, नमस्कार सभी को। आपका स्वागत है आपके अपने चैनल gangakitchenrecipe में। रेसिपी शुरू करने से पहले निवेदन है आपसे एक छोटा सा कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। सबसे पहले हम तिल को रोस्ट कर लेंगे। वाइट तिल लिए हैं ये मैंने, आधा कटोरी से थोड़ा सा कम है ये। तिल बहुत जल्दी रोस्ट हो जाते हैं, इसीलिए गैस को लो हीट पर रखना और उनको चलाते रहना बहुत ज़रूरी है। जैसे ही हल्के से ब्राउन होते नज़र आए उनको निकाल लेंगे। अब ये रोस्ट हो चुके हैं तो अब हम इनको एक प्लेट के अंदर निकाल लेते हैं और उसी फ्राई पैन को हम दोबारा गैस पर रख देंगे। और ये makhane लिए हैं मैंने 10 ग्राम, तो ये उसके अंदर मैं रोस्ट कर लूँगी। खाने को आप थोड़ा सा घी डाल के भी रोस्ट कर सकते हो, मैं ऐसे ही रोस्ट कर रही हूँ। जब हम makhane को रोस्ट कर रहे होंगे तो गैस को जो है लो हीट पर रखेंगे, क्योंकि अगर तेज़ पर रखेंगे तो बाहर से ये क्रिस्पी हो जाएंगे और अंदर से इसका मॉइस्चर बाकी रह जाएगा। गुड़ के makhane सभी घरों में बनाए जाते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं, ये सर्दियों में खासकर बनते हैं। और इसका सबसे अच्छा तरीका है कि एक बार बनाओ और इसे महीनों तक हम एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर सकते हैं। makhane रोस्ट हो चुके हैं, अब हम इन्हें चेक कर लेते हैं। इन्हें चेक करने का सबसे अच्छा तरीका है कि हाथ में दबा कर देखो, वो आसानी से टूट रहे हैं। देखो, इसका मतलब है makhane तैयार हो चुके हैं। अब हम इन्हें एक प्लेट में डाल लेंगे और वही फ्राई पैन हम गैस के ऊपर रखेंगे। एक चम्मच घी डाल लेंगे उसके अंदर। और अब मैं जो गुड़ का चूरा ले रही हूँ, जिसे शक्कर भी कहते हैं, ये आसानी से मार्केट में मिल जाती है। और इसको हम उसी तरह भूनेंगे जैसे हम गुड़ के गुड़ भूनते हैं ना, उसी तरह हम भूने भूनेंगे। ये मैंने एक कटोरी भर के शक्कर ली है और उसके अंदर मैं 2 चम्मच पानी डालूंगी। इसके अंदर हम नमक नहीं डालेंगे क्योंकि नमक ये पहले से ही नमकीन हल्की सी होती है, इसीलिए हम इसके अंदर नमक नहीं डालेंगे। अगर हम गुड़ डालते हैं तो इसमें थोड़ा सा नमक और काली मिर्च का पाउडर डाल देते ताकि ज़्यादा मीठे मीठे makhane नहीं बनते हमारे। तो इसको सेम वैसे ही जैसे हम गुड़ भूनते हैं ना गज्जक के लिए, सेम वैसे ही हमें इस शक्कर को भी भूनना है। बस फ़र्क इतना है कि ये चूरा होता है, वो साबुत गुड़ होता है, वरना भूनने का प्रोसीजर सेम वही होता है जैसे गुड़ को भून कर करते हैं, सेम वैसे ही ये भी भुने भूनते हैं। तो बिल्कुल बहुत अच्छे से इसके makhane और बहुत जल्दी बनेंगे। आप एक बार ये वाली इस तरह की ट्राई करना, आपके makhane एकदम क्रिस्पी और बहुत जल्दी बनकर तैयार होंगे। तो अब देखिए बहुत अच्छे से फूल गई है और ये बनकर तैयार होने वाली है, क्योंकि मुझे पकाते हुए केवल 2-3 मिनट हुए कि इसमें ये पूरी अपने उसमें आ चुकी है टेक्सचर में। तो अब मैं इसे पानी में डालकर सेम वैसे ही चेक कर लूँगी जैसे गुड़ की गज्जक में हम चेक करते हैं ना। अब देखो ये आराम से टूट रही है गुड़ की तरह, तो यह बनकर तैयार हो गए। अब हम जल्दी से देर नहीं करेंगे, अब इसके अंदर हम थोड़ा सा इलायची पाउडर और makhane मिला देंगे और फटाफट हम इसके तिल भी डाल देंगे इसके अंदर और थोड़े से मैं डालूँगी पॉपी सीड्स। बहुत फास्ट करेंगे, फट फटाफट चलाते हुए हम इन्हें आपस में मिला देंगे, क्योंकि ऐसा है ना कि इस मिक्सचर को अगर हम ज़्यादा देर तक गैस पर रखेंगे तो ये जल जाएगा। तो इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे और जल्दी से इसको मतलब अच्छे से मिला देंगे, इसको अलग-अलग कर लेंगे, क्योंकि अगर इकट्ठे रहेंगे ये तो ये चिपक जाएंगे एक दूसरे से, तो इन्हें अलग कर देंगे हम पहले। तो देखो कितने अच्छे से बनकर तैयार हुए हैं, आप देख सकते हो कि बिल्कुल मतलब ऐसे लग रहे हैं कि जैसे हम अब भी मार्केट से लेके आए ये makhane. और क्रिस्पी भी इतने हैं कि आप एक बार आवाज़ करोगे इसके, फेंक कर देखोगे तो इसकी आवाज़ भी एकदम बहुत अच्छे से आएगी। तो आप एक बार इस तरह बनाकर देखना शक्कर से, आपके बहुत जल्दी बहुत फास्ट बनेंगे ये।
तो एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना, ये बहुत अच्छी रेसिपी है बिना मेहनत के। गुड़ को हम काफ़ी देर तक पकाते तब वो टेक्सचर आता है। इसमें जो है हम शक्कर से बहुत जल्दी होता तो ये गुड़ ही है, लेकिन ये शक्कर के रूप में होता तो मतलब इसको हम ज़्यादा नहीं पकाएंगे, इसको बस तुरंत ही मतलब इसका टेक्सचर निकल के आ जाएगा। तो आप एक बार इस रेसिपी को ऐसे बनाकर देखना, बच्चे बहुत पसंद करेंगे इसको। और ये इसमें क्रिस्पी इतनी होती है कि मतलब काफ़ी दिनों तक आप इसको स्टोर कर सकते हो।
आपको ये रेसिपी पसंद आए तो कमेंट में मुझे ज़रूर बताना और एक बार ट्राई ज़रूर करना, और अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।